नवस्कार मैं हूँ विजिया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट भरी मेह फिल्में शेहनाज गिल ने माहिरा शर्मा पर लगाए खूब लांचन जिस पर फैंस ने सुनाई खूब खरी खोटी जी हाँ सल्मान खान के विवादी शो बिग बॉस 13 को शुरू हूए कुल 103 दिन बीट चुके हैं बीती रात तो घर की लड़कियों ने खूब हंगामा भी किया पहले मद्रिमा तुली ने माहिरा शर्मा की होटो पर कॉमेंट किया और उसके बाद शेहनाज गिल भी उन पर निशाना सात्ती हुई नजराइं दरसल हाली में कैप्टन सी टास्क रद करवाने की बज़े से बिग बॉस ने माहिरा शर्मा पारस शाबला और असिल रियास को सजा दी सजा के तौर पर इन तीनों को ही घर का सारा काम करना था ऐसे में कलराश शेहनाज गिल ने किचिन में गंदे पड़े बरतनों को लेकर घर में मुद्दा बनाने की कोशिश की शहनास गिल ने माहिरा को टार्गेट करते हुए कहा कि घर में बरतन क्यों गंदे पड़े हैं इतने में माहिरा को गुस्सा आया उन्होंनी शहनास पर चलाना शुरू कर दिया माहिरा के साथ लड़ाई करने की वज़े ढूनने वाली शहनास गिल ने इस मौके का फायरा उठाते हुए उन्हें खूब खरी खोटी सुना डाली इतना ही नहीं शहनास ने तो माहिरा शर्मा और पारस के रिष्टे का भी मजाग बना डाला शहनास गिल की इस हरकत को लेकर सोशल मीडिया पर कई तरह के रियाक्शन्स आ रहे हैं कोई माहिरा को इस स्तिदी में मजबूत रहने को कह रहा है तो कई लोग शहनास गिल को खूब खरी खोटी सुना रहे हैं आप देख सकते हैं फास के रियाक्षण्स, आप देख सकते हैं क्या कुछ कह रहे हैं लोग माहिरा को लेकर साथी शहनास के बारे में भी क्या कुछ कहा जा रहा है सोचल मीडिया पर महरा और शेहनाज गिल की लड़ाई की वज़े कोई और नहीं बलकि पारस च्छाबना है शुरुआती दिनों में शेहनाज गिल और पारस में खूब अच्छी नजदीकिया देखने को मिलती थी लेकिन अब पारस महरा के इर्दगिर्धी नज़र आते हैं और ये बात शेहना